क्रिकेट से संन्यास के बाद खिलाड़ी अलग अलग प्रोफेशन में अपना हाथ आजमाते हैं। कुछ लोग राजनीति में जाते हैं, कुछ बिजनेसमैन होते हैं, कुछ कोचिंग करते हैं किसी टीम का, तो कुछ लोग कमेंटेटर बनते हैं। क्या आपको पता है कि कमेंटेटर का सैलरी कितना होता है? क्या क्रिकेटर से ज़्यादा कमाते हैं हमारे यहाँ के कमेंटेटर? ये सब बात भारत के स्टार कमेंटेटर AKASH CHOPRA ने बताया है। कमेंटेटर का सैलरी कितना होता है। हालांकि क्रिकेट के क्षेत्र में तो AKASH CHOPRA अपना नाम नहीं बना पाए, लेकिन कमेंट्री के क्षेत्र में बहुत अच्छा नाम बनाया है उन्होंने अपने आप को, और शानदार उनकी कमेंट्री सुनने को हम लोगों को मिलती है। कमेंट्री से आपको याद आता होगा जब 2000, 2000, 2004, 2002 का जब दौर था, उस समय टीवी का बहुत ज़्यादा प्रचलन नहीं था, गांव देहात में टीवी नहीं होता था, तो रेडियो पर सुना जाता था कमेंट्री, और कान में लगा करके जब आस पड़ोस में चैनल सही से नहीं पकड़ता था तो कान में लगाकर हाँ पकड़ लिया पकड़ लिया, तो उस समय होता था ए बी एस एन एल चौका केमिस्ट्री इंडिया, याद है ना? हाँ, उस दौर से लेकर के और आज के टीवी के कमेंटेटर के दौर तक बहुत कुछ बदल गया है। उस समय हुआ करते थे कमेंटेटर सुशील दोषी, विनीत गर्ग, बहुत अच्छा अच्छा कमेंट्री करते थे, रमन भिनौट। लेकिन आजकल के जो कमेंटेटर है वो आपको आंखों देखा हाल कमेंटेटर ही सुनाते हैं। वो पहले देखते हैं, उसका बखान आपके कानों तक, आपके आंखों तक करते हैं कि ये बॉल शॉर्ट पिच बॉल थी, उसको उठा करके खेल दिया है और ये सीधे बाउंड्री लाइन से बाहर छह रनों के लिए। सिद्धू पाजी का कमेंट्री के सब लोग दीवाने होंगे। गेंद तारामंडल में, ब्रह्मा जी के कमंडल में, गजब गजब शायरी सुनने को मिलता है, गजब गजब अदाएं देखने को मिलता है कमेंटेटर से। उसमें कुछ खास नाम है जो बहुत अच्छा जिनका कमेंट्री लगता है, विवेक राजदान साहब हो गए, जतिन सप्रू हो गए, irfanpathan हो गए, उसके बाद आपको AKASH CHOPRA हो गए। ये सब बहुत अच्छे कमेंटेटर में गिनती होते हैं। अब कमेंट्री, पूर्व खिलाड़ी कमेंट्री में भी हाथ आजमाते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो पूर्व प्लेयर है, जो पूर्व क्रिकेटर है, उसको ही कमेंट्री का करियर बना सकता है। अगर जो नहीं भी क्रिकेट खेलते हैं, जो पहले क्रिकेट नहीं भी खेले हैं, वो भी अपना कमेंट्री में हाथ आजमा सकते हैं। नॉन क्रिकेटर भी कमेंटेटर बन सकते हैं। अब जैसे आप देख लीजिए, अभी आपको जतिन सप्रू का उदाहरण है, arjunpandit है, उसके बाद ananttyagi है। ये लोग क्रिकेट नहीं खेलते थे, लेकिन फिर भी क्रिकेट का नॉलेज रख करके कमेंट्री करते हैं और एज ए डायरेक्टर चैनल के लिए काम करते हैं। उनके अंडर में जितने भी क्रिकेटर होते हैं वो काम करते हैं कमेंटेटर के रूप में, और अच्छा खासा सैलरी उनको दिया जाता है। AKASH CHOPRA एक इंटरव्यू में बताते हुए कहते हैं कि कुछ प्लेयर से ज्यादा कमाई कमेंटेटर्स का होता है। अब कमेंटेटर्स का सालाना इनकम क्या होता है?
उन्होंने बताते हुए कहते हैं कि हम लोगों को एक मैच का छह से दस लाख रुपया तक मिलता है, और अगर छह से दस लाख रुपया तक कमेंटेटर को एक मैच का मिलता है और अगर वो साल में सौ मैच में भी अगर वो कमेंट्री कर लेते हैं तो लगभग छह से दस करोड़ रुपया साल का हो जाता है, और इतना कोई प्लेयर को भी नहीं मिलता है। भारतीय प्लेयर को चार भागों में बांटा गया है, उनको सैलरी दिया जाता है, मतलब A plus, A, B, C, मतलब इस चार भागों में बांटा गया है। ए प्लस वाले को मिलता है सात करोड़ रुपया, ए वाले को मिलता है पांच करोड़ रुपया, और बी वाले को मिलता है तीन करोड़ रुपया, और सी वाले को मिलता है एक करोड़ रुपया। अब ए प्लस वाले क्रिकेटर जो है वो मात्र चार ही प्लेयर है इंडिया के। हाँ, रविंद्र जडेजा, विराट कोहली, रोहित शर्मा और जसप्रीत बुमराह, यही मात्र चार प्लेयर हैं जो ए प्लस में है, जिनको सात करोड़ सैलरी मिलती है। इसके अलावा भी उनको मैच खेलने का पैसा अलग से मिलता है, लेकिन जो सालाना सैलरी होता है बीसीसीआई की तरफ से वो सात करोड़ दिया जाता है। इसी को कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट भी कहते हैं, जिस कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट से ईशान किशन और श्रेयस अय्यर को बाहर कर दिया गया था। हाँ, उसके बाद ए ए कैटेगरी में आते हैं मोहम्मद शमी, रविचंद्रन अश्विन, शुभमन गिल, हार्दिक पांड्या, के एल राहुल, ये सब ए कैटेगरी में आते हैं। बी कैटेगरी में आते हैं जिनको तीन करोड़ मिलते हैं, सूर्या कुमार यादव, ऋषभ पंत, यशस्वी जायसवाल, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, ये सब बी कैटेगरी में आते हैं। सी कैटेगरी में बहुत ज्यादा प्लेयर है, लगभग बारह चौदह प्लेयर है, मुकेश कुमार, ऋतुराज गायकवाड़, बहुत सारे जो ये अभी अनकैप्ड प्लेयर थे जो अभी अभी भारतीय टीम के लिए नया नया खेलना शुरू किए हैं, ये लोग सी कैटेगरी में आते हैं। तो इन लोगों से कहीं भी ज्यादा आपको क्रिकेट के कमेंटेटर पैसा कमाते हैं और फैसिलिटी भी मिलती है उनको बहुत अच्छा से। आपको कमेंटेटरी करते हुए नजर आते होंगे harbhajansingh, irfanpathan, AKASH CHOPRA, Vivek Razdan, Raman Bhanot, ananttyagi, jatinsapru, navjotsinghsidhu, इस ये लोग जो है अच्छा खासा चार्ज करते हैं कमेंट्री करने का, क्योंकि ये लोग अगर कमेंट्री करने आते हैं तो इन लोगों का आवाज सुनने के लिए, इन लोगों का जो बात सुनने के लिए भी लोग मैच देखना शुरू करते हैं, तो इन लोगों का चार्ज और ज्यादा होता है। इसीलिए आपको, आप देखते होइएगा ये लोग कहाँ कहाँ का स्टैट निकाल करके आपके सामने में रखते हैं। स्विंग बॉल कैसे होगा, विकेट कैसे मिलेगा। भले ही लोग खुद जब क्रिकेट खेलते थे उस समय उतना ज्ञान नहीं होता था, लेकिन जब माइक हाथ में होता है तो बहुत सारा ज्ञान देते रहते हैं। और सीखना चाहिए युवा प्लेयर को, जो युवा प्लेयर होते हैं। कमेंट्री अगर आप लगातार सुनते हैं तो आपको सीखने को बहुत चीज मिलेगा कि अगर बॉल स्विंग नहीं हो रही है, बॉल पुराना हो गया तो क्या करना चाहिए, कोई अगर घास हरी पिच है तो उस पर बैटिंग कैसे करना चाहिए। आप अगर देखते होइएगा लगातार क्रिकेट तो स्कूल ऑफ क्रिकेट देख, देखने को मिलता है कि कैसे किसी प्लेयर के खिलाफ स्ट्रेटजी बनाया जाता है। तो रणनीति बनाने वाले कमेंटेटर को पैसा देना तो लाजमी है, छह से दस लाख रुपया मिलता है, इनके अलावा इनको और कोई पैसा नहीं मिलता है। तो लगभग साल में पाँच से दस करोड़ रुपया कमा लेते हैं। तो एक क्रिकेटर से ज्यादा ही कमा ले रहे हैं कि कमेंटेटर। कमेंटेटर में ही अगर आप करियर बनाना चाहते हैं तो कोई बुरा बात नहीं है। हम लोग भी कमेंट्री करते हैं। अगर कोई मेरा वीडियो देख रहे हैं, किसी को अच्छा लगे तो कृपया हमको भी सपोर्ट कीजिए, कॉल कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आपके हिसाब से कौन सबसे अच्छा कमेंट्री करता है कमेंट करके जरूर बताइएगा। जब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।